ये जितने पार्लियामेंट के चुनाव लड़ने वाले लोग हैं, जिन्होंने अपने फॉर्म भरे हैं, उन फॉर्म में उन्होंने लिखा है किसने कितना गुनाह किया है, किस पर कितने केसेस चलते हैं, सब है ना, आता है ना खबरों में। मैं पहला एक कमेटी बनाऊंगा और मैं कहूंगा जो जितने जीतते हैं, जरा किस किस पर कौन कौन से गुनाह जरा निकालो। उसमें भाजपा वालों को भी नहीं छोड़ूंगा, एनडीए वालों को भी नहीं छोड़ूंगा, एक भी को नहीं छोड़ूंगा। और मैं सुप्रीम कोर्ट को कहूंगा इन पे तत्काल केस चलाओ और जो सच्चे गुनहगार हैं उनको जेलों में डालो। पार्लियामेंट को साफ करो, पहले अपराधियों से मुक्त करो पार्लियामेंट को।
जो दिल्ली से उड़कर वहां पहुंचेंगे ना, कैबिनेट मिनिस्टर हो, प्राइम मिनिस्टर हो, सेवक, प्रधान सेवक, जिन्हें जो कहना कह लीजिए, उनसे कहिए कि आप स्वीकारिए कि आप अपराधियों को भेज रहे हैं चुनाव मैदान में चुनाव जीतने के लिए। ये अपराधी है, आरोपी सही लेकिन है, उसने हलफनामे में जिक्र किया है और आपने बड़ा अपराध किया है कि संख्या भी बढ़ा दी है कि प्रचार और करो और इतनी बड़ी तादाद में प्रचार करो कि प्रति घंटे 1 करोड़ से ज्यादा हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में सिर्फ प्रचार में खर्च हो रहा है। यह अभी का डाटा है जो आने वाले वक्त में बढ़ेगा, इसलिए क्योंकि यह डाटे की मान्यता तो सरकार ने दी है। दोस्तों, यह लोकतंत्र अपराधियों का लोकतंत्र है, यह लोकतंत्र रईस अपराधियों का लोकतंत्र है। इस लोकतंत्र के भीतर में अगर आप अपराधी हैं तो उसके बाद पैसे आपके पास बनते चले जाएंगे, खजाना आपका भरते चला जाएगा। और जब लोकतंत्र का राग चुनाव में तब्दील होगा तो उसके बाद आपराधिक छवि के साथ पैसे की पोटली लेकर आप चुनाव मैदान में उतर जाइए।
अच्छे दिन, अच्छे दिन।
क्या Bihar की रैली में जाकर प्रधानमंत्री जिक्र करेंगे, राहुल गांधी जिक्र करेंगे, या कोई भी पार्टी का XYZ जिक्र करेगा कि हमने अपराधियों को टिकट इसलिए दिया है? और इलेक्शन कमीशन जो आंख बंद करके अपने आंखों पे पट्टी लगा के कह रहा है कि आपको अखबार में निकालना होगा एडवर्टीजमेंट, Twiter पे बताना होगा, सोशल media बनाना होगा कि हम अपराधी हैं, तो Bihar के उम्मीदवारों की फेरिस्त में अगर सभी ने निकालना शुरू कर दिया तो सिर्फ अपराधियों का ही Twiter हैंडल चलेगा, उन्हीं का सोशल media चलेगा, उन्हीं का विज्ञापन आते रहे। और इस देश की पूरी इकोनॉमी जो 15 दिनों के चुनाव प्रचार पर खर्च करने के दौरान की जाएगी, वह दुनिया के सबसे रईस देश की प्रति व्यक्ति आय की तुलना में भी ज्यादा होगी। तो आप ये कल्पना के परे होगा, जिस राज्य में प्रति व्यक्ति आय 47,000 रुपए एक साल के हों, उस राज्य में प्रति घंटे 1 करोड़ रुपए प्रचार में, चुनाव प्रचार में फूंके जा रहे हों, वह भी सिर्फ पहले फेज के 71 सीटों को लेकर। यानी दूसरा और तीसरा फेज जोड़ दीजिएगा, यानी पूरे Bihar को जोड़ दीजिएगा, तो हर घंटे एवरेज 3 करोड़ रुपए, जो कि मान्यता के अनुसार व्हाइट मनी है, उसको उड़ाया जाता है चुनाव प्रचार के दौर में। आपका एक्सप्लॉयटेशन, शोषण कैसे होता है यह नजर आएगा। कानून की धज्जियां कौन उड़ाता है और किसी भी नियम कायदे का पालन कौन क्यों नहीं करता है, यह भी आपको नजर में आएगा। यह एक Bihar की एक ऐसी सिचुएशन के भीतर में कल ही सरकार ने निर्णय लिया कि कोविड के दौर में चुनाव प्रचार पर खर्च ज्यादा किया जाना चाहिए, तो उसने 10% खर्च बढ़ा दिया, यानी कल तक 28 लाख खर्च कर सकते थे और अब आप 30,80,000 रुपए खर्च कर सकते हैं। 1066 लोगों ने फॉर्म भरा। कितने लोग इसमें से आपराधिक हैं, कितने लोग इसमें आपराधिक छवि के साथ गंभीर अपराध के आरोपी हैं, जिसमें सजा हो जाए तो कम से कम 5 साल, ज्यादा से ज्यादा उम्र कैद। इसमें जो उम्मीदवार खड़े हुए हैं उन पर 29 उम्मीदवार ऐसे हैं जिन्होंने महिलाओं के खिलाफ अपराध किया है। उनमें से 3 उम्मीदवार ऐसे हैं जिन्होंने बलात्कार किया है, रेप के आरोपी हैं। 21 उम्मीदवार ऐसे हैं जिन पर हत्या का आरोप है। और ये 21 उम्मीदवार ऐसे नहीं है कि एक ही हत्या का आरोप हो, एक उम्मीदवार पर तो 6 हत्याओं का आरोप है। आरजेडी और congress 42 उम्मीदवार आपराधिक छवि के हैं जिन पर केसेस चल रहे हैं और कुल 53 उम्मीदवार करोड़पति हैं। इन 53 करोड़पति उम्मीदवारों में से जो 31 पर गंभीर हैं, ये सभी करोड़पति हैं। गंभीर आरोप के मातहत 31 आपराधिक छवि के उम्मीदवार करोड़पति हैं जो आरजेडी और congress से खड़े हैं। जेडीयू और bjp इनके 55 उम्मीदवार करोड़पति हैं। इन 55 में से 23 उम्मीदवार ऐसे हैं जिन पे गंभीर आपराधिक मामले चल रहे हैं, जो इन्होंने हल्फनामे में दर्ज किए हैं, जिसका जिक्र हमने किया। मर्डर है, अटेम्प्ट टू मर्डर है, महिलाओं से जो भी है उसमें रेप की स्थिति भी आती है, डकैती करते हुए हत्या तक की कर दी गई उसके भी आरोप है, और बड़ी तादाद में आई है। गिनते चले जाइएगा मुश्किल हो जाती है। लेकिन जेडीयू और bjp के 55 में से 36 उम्मीदवार ऐसे हैं, 55 करोड़पति में से टोटल तो 71 खड़े किए गए हैं, 36 में से 23 गंभीर हैं और टोटल 36 है। इन्हीं का प्रचार करने के लिए प्रधानमंत्री भी Bihar में रैली करने वाले हैं। और एवरेज निकालना शुरू कीजिएगा तो ये 100 से ज्यादा उम्मीदवार आएंगे जिन पर गंभीर आपराधिक आरोप, चाहे वो उस गठबंधन के हों या इस गठबंधन के हों। यानी राहुल गांधी यहां से उड़ के जाएं, नरेंद्र modi यहां से उड़ के जाएं, यहां के कैबिनेट मिनिस्टर्स उड़ के जाएं, ये सभी लोग अपराधियों के प्रचार प्रसार के लिए जाएंगे, क्योंकि लोकतंत्र अपराधियों का जिंदा रखना है और उनके प्रचार की कीमत भी इस दौर में बढ़ा दी गई है। एलजेपी के 30 उम्मीदवार जो हैं करोड़पति हैं, इस 30 में से 24 उम्मीदवार ऐसे हैं जिन पर आपराधिक मामले चल रहे हैं। इन 24 के भीतर में 20 उम्मीदवार ऐसे हैं जिनके ऊपर गंभीर आपराधिक आरोप है। टोटल 41 उम्मीदवार पहले राउंड में चुनाव मैदान में है एलजेपी के। जो उम्मीदवार हैं उसमें बड़ी लगभग 500 उम्मीदवार ऐसे हैं जो कॉलेज नहीं गए हैं, 74 लिटरेट हैं, स्कूल भी नहीं गए। 5 ऐसे हैं जो पढ़ाई ही नहीं जानते हैं, लिखना पढ़ना नहीं जानते, वह भी चुनाव मैदान में है। 8 ऐसे हैं जो 5वीं पास हैं, 64 ऐसे हैं जो 8वीं पास है, 170 ऐसे हैं जो 10वीं पास है, 213 ऐसे हैं जो 12वीं पास है लेकिन कॉलेज नहीं गए। यह स्थिति 500 के लगभग उम्मीदवार, टोटल लगभग 476 उम्मीदवार बनते हैं जो कि कॉलेज गए ही नहीं। उनके लिए आपको वोट डालने निकलना है, उन बेरोजगारों की फौज को निकलना है जिनके हाथों में डिग्री है, वो रोजगार चाहते हैं, लेकिन उसको रोजगार के लिए उन्हीं लोगों के पास जाना है जिनकी आर्थिक स्थिति, सामाजिक स्थिति और एजुकेशन की स्थिति ये आपके सामने हमने जानबूझकर रख दी।